दोस्तों, अगर आप अपने लिए जो है Property या Plot लेने की सोच रहे हो तो इन पाँच पॉइंट्स को ज़रूर एक बार चेकआउट कर लेना जो मैं इस वीडियो में बताने वाला हूँ। अन्यथा दोस्तों होगा क्या कि आप लाखों रुपए का नुकसान कर बैठोगे, ठीक है। तो वीडियो जो है काफ़ी इन्फॉर्मेटिव होने वाली है और अगर आपको ये वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन प्रेस जरूर कीजिए। दोस्तों आज के समय में Property या Plot इतने महंगे हो गए हैं कि एक मिडिल क्लास फैमिली के लिए इसको बाई करना ना के बराबर हो गया है। और फिर भी जो है मिडिल क्लास फैमिली जो है एक जैसे तैसे करके लोन लेके या फिर जो है किसी से रिलेटिव से पैसे वैसे उधार करके कोशिश करती भी है। और उसके बाद जो सेलर होता है, ठीक है, Property डीलर होते हैं, वो कहीं ना कहीं धांधलेबाजी करते हैं और एक गरीब आदमी को फंसा लेते हैं। तो आज इन पॉइंट्स को जो आप चेकआउट जरूर कर लेना ताकि आप उनके जो झांसे में ना हो और आपके जो हार्ड मनी है वो कहीं ना कहीं जो है गलत हाथों में ना चली जाए, ठीक है। उसके बाद पछताने के अलावा हमारे पास होता नहीं है, ठीक है। तो इन पॉइंट्स, पाँच पॉइंट्स को एक बार जरूर चेक करना। तो पहला पॉइंट है दोस्तों शेप। जो आपका Plot आप जब भी बाइट करो तो शेप जो है बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट होता है। चाहे तो उसकी जो शेप होती है, चाहे तो प्रॉपर जो है रेक्टेंगुलर हो या फिर प्रॉपर जो है स्क्वायर शेप में हो, ठीक है। क्योंकि दोस्तों अगर आप मान लीजिए आपका जो Plot है वो जो है स्क्वायर शेप में या रेक्टेंगुलर शेप में नहीं है, तो अगर आपके Plot की जो है कहीं पे लंबाई ज़्यादा है, कहीं पे इसकी चौड़ाई ज़्यादा है, कहीं पे कम है, तिकोना शेप है, ठीक है, उसमें होगा दोस्तों कि जो एक जो गेटअप आता है आपके मकान का, ठीक है, वो नहीं बन पाता है और जो बदगुनिया जो है जगह होती है उसका प्रॉपर जो है यूटिलाइज भी नहीं हो पाता है, ठीक है। तो जो कमरे होते हैं उसमें भी जो है प्रॉपर जो है एक जो गेटअप आता है स्क्वायर या रेक्टेंगुलर शेप के जो कमरे होते हैं उनका जो है अलग ही एक जो है गेटअप होता है। जबकि जो अगर आप जो कमरे आपके जो बदगुनिया में हैं, ठीक है, तो वो जो है फिनिशिंग नहीं आती और इन केस आप कभी उस Property को सेल आउट भी करते हो तो उसकी जो वैल्यू है दोस्तों वो नहीं, उतनी नहीं लग पाती है। अगर आपका Plot स्क्वायर या रेक्टेंगुलर शेप में होगा तो उसकी प्रो उसकी जो वैल्यू होगी दोस्तों वो ज़्यादा लगेगी कंपेरिजन टू आपका अगर प्रॉपर शेप में नहीं है तो। तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। और सेकंड जो मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ दो दोस्तों आपको ध्यान रखनी है कि अगर आप वास्तुशास्त्र में विश्वास रखते हो तो फेसिंग ऑफ Plot का भी आपको ध्यान रखना है कि भी आप जो Plot Buy करने जा रहे हो उसकी फेस कौन सी है, ठीक है। मान लीजिए जो वास्तुशास्त्र विश्वास रखते हैं तो वो जैसे सपोज डेट की जो नॉर्थ फेस वाले जो Plot होते हैं उसकी ज़्यादा वैल्यू होती है, अकॉर्डिंग टू वास्तु सबसे बेस्ट दिशा मानी जाती है, ठीक है। आप अगर इस चीज़ पर विश्वास रखते हैं तो ये पहले ही चेक कर लो, कहीं बाद में आपको कोई दिक्कत ना आए। उसको चेक करने का सिंपल सा तरीका है कि जो भी Plot आप चेक करने जाओ, आपने हर एक फ़ोन में जो आजकल कंपास होता है, आप कंपास को जो है सिंपल सीधा रखो अपने जिस तरफ आपकी गली लगती है, ठीक है, तो वो आपको बता देगा कि जो आपका Plot है वो कौन से फेसिंग का है, ठीक है। इसमें कोई ऐसा नहीं है कि भाई इसके लिए कोई अलग से कोई भाई आपको बताएगा, आप सबके फ़ोन में कंपास होता है तो आप अपने फ़ोन में निकाल करके चेक कर सकते हैं कि भाई आपका जो Plot है कौन सा फेस का है।
और आपको अपने घर का जो डिजाइन है दोस्तों किसी आर्किटेक्ट से एज पर वास्तु ही डिजाइन करवाना है, उसके अकॉर्डिंग ही आपको बनाना है। अगर मैं थर्ड पॉइंट की बात करूँ दोस्तों, तो अगर आप किसी कमर्शियल पर्पज़ के लिए अपनी कोई Plot या Property Buy कर रहे हो तो दोस्तों कई बार मैंने देखा है कि जो पर्पज़ होता है हमारा कमर्शियल का कि भी जो बेसमेंट के लिए, बेसमेंट का भी हमारा पर्पज़ होता है, बेसमेंट भी हमें लेना है, बट आपको चेक करना है दोस्तों, अगर आप बेसमेंट आपको बनाना है तो अगर आपका थ्री साइड आपका जो ऑलरेडी कंस्ट्रक्टेड मकान या कोई भी property आपकी जो है साइड वाली वो बनी हुई है थ्री साइड से, ठीक है, तो आप जो है उस एरिया में बेसमेंट कभी भी नहीं बना पाओगे। क्योंकि दोस्तों अगर आप बेसमेंट आप बनाओगे तो जो साइड वाले जो बिल्डिंग्स है, मकान्स हैं, ठीक है, वो कहीं ना कहीं जो है गिरने के चांस होते हैं। क्योंकि बेसमेंट जब खुदाई होगी, आप एक्सकेवेटर मतलब जेसीबी मशीन से आप उसकी खुदाई करवाओगे तो कहीं ना कहीं उसकी जो साइड वाले की जो फुटिंग्स होती हैं, जो फाउंडेशन होती है,
वहाँ की जो सोइल होगी दोस्तों वो कहीं ना कहीं सेटलमेंट होगी, वो जो है उससे होगा दोस्तों क्या है कि उसकी जो property है, उसकी जो बिल्डिंग्स है, मकान है, वो कहीं ना कहीं गिरने के चांस होते हैं। तो अगर आपका जो पर्पज इस टाइप से कि भी आपको बेसमेंट बनाना है और थ्री साइड से ऑलरेडी जो है कंस्ट्रक्टेड है, मकान बना हुआ है, कोई property बनी हुई है, तो फिर उस टाइप से आपको जो है कभी भी वहाँ पे जो है उस टाइप की property नहीं लेनी है, उस टाइप का Plot आपको नहीं लेना है, ठीक है। और थ्री साइड से दोस्तों मान लीजिए कोई property ऑलरेडी जो है कंस्ट्रक्टेड है, ठीक है, उसका एक डिसएडवांटेज ये भी है कि भी आपको वेंटिलेशन की भी वहाँ पे कहीं ना कहीं दिक्कत आपको रहेगी ही रहेगी, ठीक है। या फिर सपोज डेट मान लीजिए आपको जो भी अपनी फुटिंग के लिए जेसीबी मशीन से उस पर जो है आपको खुदाई करवानी है, तो जेसीबी मशीन से क्या रहेगा कि उसमें भी जो कहीं ना कहीं साइड वाली जो मकान है या फिर बिल्डिंग्स उसकी जो फुटिंग्स होती हैं वो कहीं ना कहीं उसकी जो नीचे की सोइल है वो भी जो कहीं ना कहीं उसमें भी जो है दिक्कत रहेगी, ठीक है। तो ये चीज़ प्रॉब्लम रहती है अगर आपका जो है थ्री साइड से ऑलरेडी जो बना हुआ है और उस टाइप में आप Plot देते हो बीच में, तो उसमें भी जो है दिक्कत रहेगी, तो ये चीज़ भी आपको ध्यान रखनी है।
और सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट इस वीडियो का दोस्तों कि जब भी आप कोई property या Plot Buy करें तो उसके जो डॉक्यूमेंट्स होते हैं, ठीक है, वो आपने प्रॉपर तरीके से चेक करने हैं। आपको अगर प्रॉपर नॉलेज नहीं है तो आप किसी जो वकील को हायर कर सकते हो, ठीक है, उसके जो आपकी रजिस्ट्री हो गई, उसके इंतकाल हो गया, ठीक है, वो property कब कब किस किस को किस इशू में बेची गई है, उसका पेमेंट का स्ट्रक्चर क्या था, ठीक है, उस property के ऊपर कोई लोन तो नहीं है, उस property के ऊपर कोई डिस्प्यूट तो नहीं है। आप ये चीज़ें ऑनलाइन भी चेक कर सकते हो। अगर आपको नहीं नॉलेज है तो फिर किसी वकील के थ्रू आप चीज़ें चेक करवा सकते हो। देन आफ्टर ही आपको चीज़ है वो property जो है बाई करनी है। अदरवाइज दोस्तों क्या है, किसी property में आपको डिस्प्यूट है, डिस्प्यूट के मद्देनजर वो सेलर जो आपको बेच रहा है, बाद में आपको बहुत दिक्कतें आ सकती हैं, ठीक है, फिर केस चलेगा, फिर खाम खाई की सिरदर्दी है। तो ये चीज़ें आपने पहले ही चेक करनी है। टोकन मनी देने से पहले आपने हर चीज़ से इतनी जल्दबाजी नहीं करनी है। आपने जो है किसी समझदार आदमी से या वकील से जो इसको चेक करवाना है सारे डॉक्यूमेंट्स को, देन आफ्टर ही फिर आपको जो है property कोई Plot Buy करना है। और last and most important point दोस्तों कि जब भी आप Plot को बाई करें तो आपका जो पर्पज़ होता है, किसी का पर्पज़ होता है कि भी आप Plot लेकर के उसके ऊपर अपना मकान बनाना चाहते हैं, किसी का पर्पज़ होता है कि भी आप as a invest property plot लेके आप कुछ टाइम के बाद उसको सेल आउट करना चाहते हैं कि उस ताकि उससे आपको कुछ इनकम हो, ठीक है, उससे आपको कुछ बचत बचत हो। तो ये चीज़ें जो आपको पहले ध्यान रखनी है दोस्तों, अगर आप एक रहने वास्ते ही अपना जो है Plot सर्च कर रहे हो तो कुछ चीज़ें दोस्तों आपको जो है सर्च करनी है कि जिस कॉलोनी में आप Plot ले रहे हो उस कॉलोनी में जो है गवर्नमेंट की तरफ से क्या क्या फैसिलिटी प्रोवाइडेड हैं, ठीक है, आसपास में स्कूल है या नहीं है, अगर आपके बच्चे हैं, ठीक है, तो भी स्कूल कितनी दूर है, और सपोज की भी हॉस्पिटल वगैरह आसपास है नहीं है या फिर पार्क वगैरह है नहीं है, तो ये चीज़ें बहुत सारी चीज़ें मैटर करती है। कभी आप उस चीज़ Property को सेल आउट करोगे, अगर आसपास ये चीज़ें हैं दोस्तों तो उस Property की जो वैल्यू होती है वो बहुत ज़्यादा होती है। तो ये छोटी छोटी चीज़ें दोस्तों हम इग्नोर करते हैं, बट इसकी जिससे जो Property की वैल्यू होती है वो जो है दोस्तों अफेक्ट करती है, ठीक है। तो जल्दबाजी नहीं करनी है, क्योंकि Plot जो है आपको पता ही दोस्तों आज के टाइम में Property कितनी महंगी हो गई है, बड़ी मुश्किल से हार्ड मनी से जो लोग जो है कोशिश करते हैं, और ये जल्दबाजी करके जो है कुछ पॉइंट को न चेक करके होगा क्या कि भी हम कुछ गलत कदम उठा लेंगे और बाद में पूरी ज़िंदगी आपको पछताना पड़ेगा। तो ये जो पाँच पॉइंट्स मैंने आपको बताया ये आपको चेक करनी करने हैं। सबसे पहला पॉइंट दोस्तों मैं आपको दोबारा रिपीट कर देता हूँ भी शेप, आपको शेप जरूर चेक करनी है कि Plot जो है टेढ़ा मेढ़ा ना हो, शेप में हो, रेक्टेंगुलर हो या फिर स्क्वायर में हो, ताकि आगे आप कभी फ्यूचर में उसको बेचे तो दो रुपये आपको दे के जाए। दूसरा जो पॉइंट मैंने आपको बताया कि अभी कुछ लोग वास्तुशास्त्र में विश्वास रखते हैं, ठीक है, तो भी ये चीज़ आप पहले ही चेक कर लो। अगर वास्तु के हिसाब से आपको आप वास्तु में विश्वास करते हो तो भी आप कंपास निकाल करके उस Property Plot पे जाके खुद चेक कर लो कि भी आपका जो Plot है कौन सी फेसिंग का है। बाद में आपको ये ना रहे कि भी मैं तो वास्तु के हिसाब से मतलब काम करवाने वाला था, ये तो Plot मेरे हिसाब से है ही नहीं, तो ये चीज़ ना हो। थर्ड जो पॉइंट मैंने आपको बताया दोस्तों कि आप जो है कोई कमर्शियल पर्पज़ के लिए बना रहे हो, आपको बेसमेंट भी चाहिए, कई सारी चीज़ें आप चाहिए, तो फिर जो अगर आपका थ्री साइड से आपका जो ऑलरेडी जो कंस्ट्रक्टेड है तो उसमें आप बेसमेंट या फिर वेंटिलेशन की प्रॉब्लम या फिर दूसरी जो चीज़ें आपको दिक्कत आने वाली है, अगर ऑलरेडी थ्री साइड से आपकी Property के चारों तरफ जो मकान बने हुए हैं, तो ये चीज़ भी आपको जो दोस्तों चेक करनी है। और जो चौथा पॉइंट था दोस्तों, जो Property के जो डॉक्यूमेंट्स होते हैं ये आपने किसी वकील से या किसी समझदार आदमी से चेक कराने हैं जो इस चीज़ में जो लेन देन में का काम करता हो और आपका विश्वास का आदमी हो, ठीक है, ये चीज़ आपको चेक करनी है। और जो सबसे लास्ट पॉइंट दोस्तों मैंने आपको बताया कि भी आपका पर्पज़ क्या है, आप रहने वास्ते ले रहे हो या फिर सेलिंग के लिए ले रहे हो। रहने वास्ते ले रहे हो तो दोस्तों आसपास की कॉलोनी कैसी है और वहाँ पे जो क्या क्या फैसिलिटी है, कोई फैसिलिटी गवर्नमेंट की तरफ से दी गई है नहीं दी गई है, तो सारी चीज़ें आपको चेक करनी है, ठीक है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट है दोस्तों कि जब भी आप Plot Buy करो, Property Buy करो तो आपको कुछ पॉइंट्स जो चेक करने होते हैं, ठीक है। इन पॉइंट्स को अगर आप चेक करोगे दोस्तों तो कहीं ना कहीं जो है आपको फ्यूचर में कोई दिक्कत नहीं आएगी, ठीक है। तो एक छोटी सी इन्फॉर्मेटिव वीडियो थी, I hope दोस्तों आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन प्रेस जरूर कीजिए ताकि जब भी नई वीडियो अपलोड करूँ आपको उसका नोटिफिकेशन मिल सके। Thanks for watching, धन्यवाद।